स्वागत है आपका इस प्लेलिस्क में हम चैप्टर नंबर वन के सारे एक्स्ट्रा कोश्चन्स को डिस्कस कर रहे हैं NCERT कोश्चन्स के लिए और सैंपल पेपर्स के लिए अलग प्लेलिस्क है तो पिछली वीडियो में हमने जहां तक कवर कर लिया था अब उसके आगे कॉंटिन्यो करते हैं Next कोश्चन पे आते हैं ये वाला कोश्चन भी NCERT एक्जांपलर प्रॉबलम है हम सारे के सारे एक्जांपलर कोश्चन्स को सीरियल ओगर में सॉल्व कर रहे हैं चलो next कोश्चन पे आते हैं Are there two irrational numbers whose sum and product both are rationals? देखो कोश्चन में ये पुछा जा रहा है कि क्या आप दो ऐसे irrational numbers को बदा सकते हो जिनको अगर add किया जाए तब भी rational number आए और उन दोनों irrational numbers को अगर multiply किया जाए उनका product निकाला जाए तब भी rational number आए हमने अपनी तरफ से दो ऐसे irrational numbers घूंगने हैं जिने add करने के बाद भी rational number आए और उन दोनों irrational numbers को अगर multiply किया जाए ना तब भी rational number आए तो पहले तो पूछा जा रहा है क्या ये possible है और अगर possible है तो फिर हमने बताना है exact example देके बताना है क्योंकि यह आपर लिखा हुआ है justify मतलब हमें reason देना पड़ेगा चलो answer पर आते हैं तो पहली बात तो यह है कि yes ये possible है हम दो ऐसे irrational numbers घूंग सकते हैं जिने add करने के बाद भी rational number आएगा और उन दोनो irrational numbers को न अगर आपस में multiply किया जाए तो multiply करने के बाद भी एक rational number ही आएगा actual में तो हम ऐसे ऐसे infinite examples बता सकते हैं जो इन दोनो conditions को न पूरी तरह से satisfy कर रहे होंगे चलो first example पे आते हैं यह हमारा first number है first number है 3 plus under root 2 और दूसरा number है 3 minus under root 2 first number है 3 plus under root 2 और दूसरा number है 3 minus under root 2 अब देखो यह दोनो numbers न इरrational numbers है क्योंकि square root के अंदर कोई न कोई number है न और square root के अंदर अगर perfect square ना हो तो इसका मतलब वो irrational number होता है तो 3 plus root 2 individually देखा जाए तो यह irrational number है और 3 minus root 2 इसको भी अलग से देखा जाए लेकिन अगर आप इन दोनों numbers को add करोगे मतलब इनका sum निकालोगे यह देखो 3 plus root 2 यह first number था और 3 minus root 2 यह second number था जब हम इन दोनों को add करेंगे तो यह minus root 2 से यह वाला plus वाला root 2 cancel out हो जाता है तो 3 plus 3 6 बचता है जो की एक rational number है तो हमने दो irrational numbers को add किया जो की एक rational number है तो question की first condition तो हमने satisfy करवा दी कि plus करने के बाद न rational number आना चाहिए अब question में एक और condition थी कि multiply करने के बाद भी rational number आना चाहिए अब multiplication वाली condition को देखते है अब हम इन दोनों numbers को multiply करके देखते है तो यह हमारा first number है 3 plus under 2 और यह हमारा second number है 3 minus under 2 यह दोनों के दोनों irrational numbers है अब हम इनने multiply करते हैं और multiply करने के लिए हम इस आगेंकिकी को यूज़ कर रहे है a square minus b square is equal to a plus b into a minus b और इस आगेंकिकी को न हम right hand side से left hand side की direction में यूज़ कर रहे हैं देखो हमें इस form में दे रखा है a plus b into a minus b और हम a square minus b square की form में अगले skep में लिखने वाले हैं यह देखो a plus b और दूसरी bracket में है a minus b इसको अगले skep में हम लिख देंगे a square minus b square इस आगेंके की help से a की जगा पे 3 है तब ही बना है यहाँ पे 3 का square और क्योंकि b की जगा पे under 2 है तब ही अगले skep में बना है under 2 का square आगे simplify करते हैं 3 का square होता है 9 minus का minus as it is और square की बज़े से न यह square होक्ता sign हट जगा तो सिरफ 2 बचेगा अब 9 minus 2 is equal to 7 और 7 एक rational number है तो देखो दो irrational numbers को हमने multiply किया multiply करने के बाद भी एक rational number आ रहे तो हमने question की न दोनों conditions को satisfy कर दिया है addition करने पर भी rational number आया और multiplication करने पर भी rational number आया और हमने शुरुवाव करी थी दो irrational numbers को लेके तो ये possible है कि आप दो irrational numbers को add करो तो भी rational number आजे और multiply करो तो भी rational number आजे बस आपने अपने starting के जो numbers यह न उनको smartly choose करना है और ज़रूरी नहीं कि आपने यह वाले example लेना है आप अपनी तरफ से infinite example ज़ूर लिख सकते हो for example अगर आप इन दोनों numbers को लोगे न 5 plus and root 2 और 5 minus and root 2 तब भी result same आएगा मतलब add करने पे भी rational number आएगा multiply करने पे भी rational number आएगा देखो जानके आपने अपने अपना numbers इस तरह से select करना है ताकि जब add किया जाए न तो ये जो square root वाला part होता है जिसकी वज़े से number irrational बन रहा होता है वो वाला part cancel out होजे तो एक बार आपने plus में लेना है और एक बार आपने minus में लेना है ताकि जैसे ही उनको add किया जाए ये root 2 से minus root 2 cancel out होजे और 5 plus 5 गरे क्लिक can आजे वैसे 7 plus and root 8 7 minus and root 8 इससे करोगे तब भी answer आएगा 10 plus and root 6 10 minus and root 6 इससे करोगे तब भी आपका question प्रूव हो जाएगा तो आपने question में जो numbers चूज करने है उनको इस तरीकी से smartly चूज करने है मतलब यहाँ पे positive sign लेना है और यहाँ पे negative sign लेना है clear next question पे आते है state whether the following statement is true हमें question के अंदर एक statement दे रखिया है और हमने पता लगाना है कि क्या यह वाली statement true है तो चलो ज़रा ध्यान से बढ़ते हैं इस वाली statement को there is a number x such that x square is irrational but x raised to power 4 is rational तो question में यह बुला जा रहा है कि कोई ना एक number है उस number को हम x माल लेते हैं और इस number की खास बात ही है कि जब आप इसका square करोगे ना तो वो irrational होगा लेकिन एक बार square करने के बाद जब आप दुबारा से square करोगे जैसे first time जब आप square करोगे तो x square बन जगा जब दुबारा square करोगे x square का भी square करेंगे तो वो x raised के बार 4 बन जाता है वो rational होगा justify your answer by an example तो पहले तो हमने बताना है कि क्या यह वाली statement true है या false है और अगर यह वाली statement true है तो फिर हमने एक example देके prove भी करना है साबित भी करना है अपने answer को अपनी statement को तो आपको question clear हो गया question में यह बूला जा रहा है there is a number x such that x square is irrational बट x raised के बार 4 is rational question में यह बूला जा रहा है कि एक number है उस number को हम x मान लेते हैं और अगर आप उस number का square करोगे ना तो square करने के बाद जो आएगा वो तो होता है irrational लेकिन अगर एक बार और square कर दिया जाए तो x raised के बार 4 की जो value आएगी वो होगी rational हमने ऐसा number ढूंगना है तो चलो solve करना start करते हैं देखो answer को लिखने से पहले ना आपको rough में थोड़ी से thinking और थोड़ी सी calculation करने पड़ेगी देखो question में rational और irrational numbers की बात हो रही थी ना तो जैसे आप irrational numbers सुनते हो तो आपको ये तो clear है कि जो under root 2 है वो irrational number होता है इतना दो हमें पता है न अच्छे से कि जब भी irrational number की बात होती है तो ये तो आपके दिमाग में तुरंद आ जाते है कि जो square root of 2 है वो एक irrational number है और अगर हम इसका square करें square of under root of 2 तो value 2 आ जाती है जो की rational है अब देखो हमें ये पता है कि under root of 2 एक irrational number है और under root of 2 का अगर square किया जाए तो 2 आता है जो की एक rational number है तो मतलब हमें अब वो वला number ढूंगना है जिसका square करने पे root 2 आ जे क्योंकि root 2 का square करने पे तो 2 आ जाता है हमें एक ऐसा number ढूंगना है जिसका square करें न तब जाके root 2 आए क्योंकि वो होगा irrational फिर उसका भी दुबारा से square करेंगे तो 2 आ जेगा जो की हो जेगा rational clear हुआ तो आखरी के दो step तो हमें पता है हमें ये वला step ढूंगना है कि यहां पे क्या आएगा वो कौन सा number है जिसका square करें तो जाके root 2 आता है जो की एक irrational number है फिर इसका square करेंगे तो तो 2 आ जेगा जो की एक rational number है तो conditions सारी सैकिस्वाई हो जेगी अब देखो अभी तो सोच रहे हैं भी पता नहीं हमें ये जो root 2 है ना root 2 को हम ऐसे भी लिख सकते हैं 2 raise को बार 1 upon 2 clear मलब 2 raise को बार 1 upon 2 लिखाओ या root 2 लिखाओ एक ही बात होती है अब यहां पे आएगा 2 raise को बार 1 by 4 क्योंकि 2 raise को बार 1 by 4 होता है उसका square करो तो ये root 2 आ जाता है और उसका भी square करो तो फिर वो 2 के equal होता है और 2 raise को बार 1 by 4 को ऐसे भी लिख सकते है 4th root of 2 जैसे ये number क्या है 2 ये number क्या है square root of 2 और ये number कौन से है 4th root of 2 तो इसका square करने पर ये बनता है root 2 और उसका square करने पर 2 बनता है और ये fourth root of 2 को ऐसे भी लिखा जा सकता है 2 raise को पार 1 by 4 और square root of 2 को ऐसे भी लिखा जा सकता है 2 raise को पार 1 by 2 चलो answer के उपर आओ जब answer को discuss करेंगे आपको और जाध अच्छे से clear हो जागा तो पहले तो हमने लिख दिया कि yes जो question में हमें scapement दे रखे न वो वाली scapement true है कि हम ऐसा number ढूंग सकते हैं जिस number का square करें तो irrational लाएगा फिर दुबारा से square करें तो जागे rational number आएगा मतलब ये वाली chain बनानी है हमने हमने ऐसा number ढूंग लेना है जिसका square करने पे irrational लाएगा दुबारा square करने पे rational लाएगा तो पहले तो true लिख दोगे अब reason ये explanation को देखो number है हमारा fourth root of two square root of two नहीं fourth root of two clear तो हम अपने number को x मान लेते हैं और ये fourth root of two को ऐसे भी लिख सकते हैं two raise to power one by four अगर आप यहाँ से square हो खटाओगे ना तो क्योंकि यहाँ पे four लिखाव है तो यहाँ पे raise to power one by four लिखना पड़ेगा ऐसे लिखो यह ऐसे लिखो बात एक ही है यह दोनों चीजे same चीज को ही represent करती है बस लिखने का style अलग है तो यह हमारा number है अब आते हैं पहली बार square करते है squaring on both sides left hand side पर भी square करना है और right hand side पर भी square करना है तो x का square करने पर बन जगा x square और यह देखो two raise to power one by four है ना उसे as a guess लिखा और इसके उपर भी हमने bracket गाल के square का sign गाल दिया क्योंकि squaring करनी है ना अब यह x square raise कि जिरह आगा और हमें यह पता है कि यह वले जो exponents होती है यह वले जो parts होती है यह आपस में multiply होती है यह जो नीचे वला two है यह base है और यह one by four और यह वला two यह दोनों pregnants है मतलब powers है और हमें पता है कि यह exponents आपस में multiply होती है तब ही अगले step में हम इन दोनों को ना multiply कर रहे हैं 1 by 4 multiply by 2 ये 2 और 1 by 4 के cutting करेंगे तो 2 raise को बार 1 by 2 रह जाता है और 2 raise को बार 1 by 2 का मतलब होता है square root of 2 clear हुआ तो जो number हमने माना था ना हमने जब पहली बार उसका square किया square करके simplify किया तो वो root 2 के एकपल आ गया जो कि एक irrational number है तो question की पहली condition true होगी हमने ऐसा number ढूंग लिया जिसको square करें तो एक irrational number आता है root 2 irrational number है तो पहली बार square करने पर हम यहां तक पहुँच गये हैं x square की value root 2 के एकपल आ रही है जो कि irrational number है अब दुबारा से square करते हैं again squaring on both sides तो x square का भी दुबारा से square करेंगे और under root of 2 का भी दुबारा से square करेंगे अब हमें पता है यह वाली parts आपस में multiply होती हैं तो 2 multiply by 2 बन जाता है x raise to power 4 और यहां पे square करने न तो square करने के वज़ए से यह root का sign हट जगा तो बन जाता है सिरफ 2 इस वाले square से यह वाला root का sign हट गया तो सिरफ यह वाला 2 रह गया और जो 2 है वो एक rational number है तो यह question की second condition भी true होगी पहली बार square करने पे एक irrational number आया लेकिन जैसे ही एक बार raw square किया तब जाके rational number आया तो यह दिखो last भी हमने ना एक बार summarize कर दिया है हमने x को अपनी तरव से assume किया था fourth root of 2 हमने अपनी तरव से x को assume कर लिया था fourth root of 2 फिर जब हमने square किया square करने पे root 2 आया था जो कि एक irrational number है और question में भी यह बो लगया था कि ऐसा number ढूंड़ो जिसे square करेना तो irrational number है लेकिन जैसे ही एक बार और square किया तो यह root हट किया और वो बन गया rational number तो question की दोनों conditions satisfy होगी हमने ऐसा number ढूंग लिया जिसका square irrational होता है लेकिन raise to par 4 rational होता है अच्छा अब जरूरी नहीं कि आपने यही example देना है अगर आप evil example दोगे तो भी पूरे marks बिलेंगे लेकिन और भी कई सारे examples है जिनसे prove हो सकता है अगर आप 4th root of 2 को नहीं लेना चाहते है तो 2 की बजाए 3 ले लो तब भी prove हो जगा 4th root of 3 या 4th root of 5 ले लो तब भी हो जगा या 4th root of 6 4th root of 7 यह square root के अंदर na perfect square नहीं होना चाहिए perfect square के लावा कोई भी number लिखो जैसे यहाँ पर आप 9 नहीं लिख सकते है क्योंकि 9 3 का square होता है तब भी हमने देखो 3, 5, 6, 7 बीच में 4 नहीं लिखा क्योंकि 4 perfect square होता है 2 का square होता है वो तो इस question के लिए infinite options है आप square root के अंदर 4th root के अंदर कोई भी number लिखो जोकि नब perfect square नहीं हो उससे आप यह prove कर सकते हो और वैसे यह वहला example बेगदम perfect है आप 4th root of 2 को लेकर ही prove कर सकते हो Next question पर आते है कोईशन की first line में clearly mention कर दिया है कि जो x है वो तो एक rational number है लेकिन यह जो y है न वो एक irrational number है तो हमसे question में यह पूछा जा रहा है तो क्या यह जरूरी है कि x plus y मतलब इन दुनों numbers को जब add करेंगे तो वो एक irrational number ही होगा Give an example in support of your answer और हमारा जो भी answer है yes है या no है हमने example देके prove भी करके आना है मतलब अपने answer को justify करना है दुबारा से पहले आपको ना question clear होना चाहिए कि question में पूछा क्या जा रहा है question की first line में तो clearly बताय जा रहा है कि x एक rational number है और y एक irrational number है फिर question की second line में पूछ रहे है कि x और y को add करेंगे तो क्या ये necessary है क्या ये ज़रूरी है कि add करने के बाद जो number आएगा वो एक irrational number ही होगा मतलब एक rational number और एक irrational number को जब भी add किया जाएगा तो क्या ये ज़रूरी है कि जो result है वो irrational ही होगा और हमने अपने answer को example देके support भी करना है मतलब reason भी provide करना है चलो answer पे आते हैं discuss करना start करते हैं चलो answer पे आते हैं देखो x एक rational number है आप कोई भी rational number ले सकते हो और y एक irrational number है यहाँ पर भी y की जगा पर भी आप कोई भी irrational number ले सकते हो जब आम इन दोनों को add करेंगे न मतलब rational number के अंदर एक irrational number को add करेंगे तो add करने के बाद जो result आएगा वो irrational number ही होगा 100% है irrational के इलावा और कोई होई नहीं सकता एक irrational नंबर को न आप rational नंबर के साथ चाहे add करो, चाहे subscribe करो चाहे multiply करो, चाहे divide करो जो merge करो, जो result है it will always be irrational ये बात आपने हमेशे याद रतनी है दुबारा बोलता हूँ मैं किसी भी irrational नंबर को किसी भी rational नंबर के साथ चाहे आप add करो, चाहे subscribe करो चाहे multiply करो, चाहे divide करो जो result होगा न वो irrational ही होगा ये बात आपने याद रखनी है अब क्यों होगा, वो भी मैं आपको explain कर देता हूँ question में पहले example देने के लिए बोला गया था न तो एक बार example देखे बता देते हैं इस question का solution complete कर देते हैं तो x हमने rational नंबर मानना था तो हम 5 मान लेते हैं, 5 एक rational नंबर है और y एक irrational नंबर था न तो irrational नंबर ये वाला word सुनते ही दिमाग में under root of 2 आता है तो add करने पर left hand side पर बन जग x plus y और ये दुन दो add के बन जगे 5 प्लस under root 2 और 5 प्लस under root 2 एक irrational नंबर होता है अब देखो मैं आपको reason बताता हूँ कि क्यों ऐसा होता है कि irrational नंबर में rational नंबर को आप add करो, subtract करो, जोमर जी करो हमेशा irrational ही क्यों आता है अब मैं आपको उसका reason उसके पीछे की concept बता रहा हूँ देखो, under root 2 एक irrational नंबर है और जो irrational नंबर होती है न वो non-terminating and non-repeaking होती है under root 2 की ये value होती है 1.41421 यह से मैंने यहां तक लिखिया है ये infinitely expand होती है आगे जाके मतलब ये decimal point के बाद ना तो ये numbers कहीं पी जाके खतम होने वाले हैं और ना ही ये वाले numbers आपस में repeat होती है मतलब हर बारना अलग-लग तरह के numbers आते हैं तो ये under root 2 की value होती है अब 5 को भी आप decimal point की form में लिख लो 5 को decimal point की form में लिखेंगे तो वो 5.0 बस ऐसे लिख पाओगे अब जब आप इन दोनों को add करोगे 5 की अंदर आपने root 2 को add किया तो बन गे ना 5 प्लस root 2 अब ज़रह इनके decimal form के अंदर भी इनको add करके देख लेते हैं decimal point की नीचे decimal point लगाया आपने इन दोनों को add किया तो ये 5 प्लस 1, 6 और ये decimal point के बाद ये वाले सारे गिजिक्स ही आ रहे है अब देखो ये वाले जो number है decimal point के बाद यहाँ पर भी तो infinite गिजिक्स आ रहे है यहाँ पर भी तो हर बार सारे नए गिजिक्स आ रहे है ये भी non-terminating है और non-repeaking है और जो भी non-terminating और non-repeaking बाले numbers होते हैं वो सारे irrational numbers होते हैं ये number irrational था ना ये number irrational पता है क्यों था decimal point के left hand side पर जो गिजिक है उसकी वज़े से नहीं decimal point के right hand side पर ये जो इतने सारे गिजिक्स हैं इनकी वज़े से ये irrational था जब इसकी अंदर आप कुछ add करोगे ना तो आप शुरुवात वाले कुछ गिजिक्स के उपर फरक गाल दोगे लेकिन ये जो बाद वाले गिजिक्स हैं इनके उपर तो आप कोई फरक गाल ही निपाओगे ये पहले भी non-terminating और non-repeaking in nature थे agnition के बाद भी ये non-terminating and non-repeaking ही रहेंगे nature में इसलिए irrational नंबर में आप किसी भी rational नंबर को चाहे add करो चाहे subtract करो चाहे multiply करो चाहे divide करो जो मर्जी करो ये जो decimal point के बाद वाले के जिक्स होते हैं इनकी irrationality को आप destroy कर ही नहीं पाओगे जो rational नंबर है वो irrational numbers की irrationality को destroy नहीं कर पाता है इसलिए जो result होता है वो हमेशा irrational होता है देखो यहाँ पे जब हमने 5 को इसमें add किया था ना तो सिरफ आगे वाले एक गिजिक के उपर फरक गाल पाए ये पीछे वाला non-terminating और non-repaking तो ऐसे ही रहा अगर कोई आप और बड़ा number ले लोगे तो आप शुरुवात वाले 5-6 गिजिक के उपर affect कर दोगे लेकिन आगे वाले गिजिक तो फिर से non-terminating और non-repaking ही रहेंगे तो rational number irrational number के non-repaking nature को खतम नहीं कर पाता इसलिए जब भी add किया जाते है ना rational और irrational को तो जो result के होता है वो हमेशा ही irrational number होता है clear तब हमने यहाँ पर लिख भी दिया यह add करने के बाद जो number आए था ना इस number के बारे में बात कर रहे हैं above number is non-terminating and non-repaking hence irrational यह वाले जो number है यह non-terminating और non-repaking nature का है इसलिए हम बोलते हैं कि यह irrational number है यह यहाँ पर इस example के अंदर जो बात मैंने आपको explain करी है ना उसको मैंने words में भी लिख दिया है तो आप इसको reach करोगे तो और ज़्यादा clear हो पाएगा अच्छा जैसे यहाँ पर 5 को हमने add किया था ना हमें पता है कि rational numbers में कुछ ऐसी होते हैं terminating होते हैं और कुछ non-terminating repeating होते हैं जैसे 5 terminating था जो rational numbers होते हैं वो non-terminating and repeating भी तो होते हैं अगर आप किसी non-terminating repeating number को भी यहाँ पर रखे add करोगे ना तो भी add करने के बाद जो result आएगा ना उसमें यह वाले जो digits हैंगे वो non-terminating और non-repeaking nature के ही होंगे तो rational number चाहे terminating हो चाहे non-terminating repeating हो जैसा मर्जी rational number हो आप उसे irrational number में add करके irrational number की non-terminating और non-repeaking nature को खतम कर ही नहीं पाऊगे a rational number when added to an irrational number has no effect on the non-terminating non-repeaking nature of irrational number rational number को जब add किया जाता है irrational number में तो rational number का ना irrational number के ओपर बस नहीं चलता मतलब it has no effect on the non-terminating non-repeaking nature जो irrational number का non-terminating non-repeaking nature होता है मतलब decimal point के जो बादवाले गिजिक सारे होता है उसके उपर कोई effect नहीं हो पाता वो पहले भी non-terminating non-repeaking होता है और rational number के act करने के बाद भी वो non-terminating और non-repeaking ही रहते हैं Hence, the sum of a rational and irrational number is always irrational इसलिए जब भी आप rational और irrational number को add करोगे न तो result हमेशा ही irrational आएगा Next question पे आते हैं Like x be rational and y be irrational Question की first line में clearly mention किया हुआ है कि जो x है न वो तो एक rational number है लेकिन यह जो y है y एक irrational number है Is xy Necessarily irrational अब question की second line में पुछा हुआ है कि xy मतलब x और y को जब हम आपस में multiply कर देंगे तो क्या यह जरूरी है क्या यह necessary है कि इनको multiply करके जो आएगा वो भी एक irrational number होगा justify your answer with an example हमने पहले तो बताना है कि यह जरूरी है या नहीं मतलब true है या false है और उसके बाद फिर justify भी करना है reason भी देना है चलो answer प्याप है देखो x एक rational number है question की first line में clearly बताया हुआ है और y एक irrational number है यह भी question की first line में clearly बताया हुआ है कि y irrational है अब irrational number को आप rational number के साथ multiply करो, divide करो, add करो, subtract करो जो मर्जी करो जो result होता है न वो हमेशा ही irrational होता है x एक rational number है y एक irrational number है दोनों को multiply करोगे न तो जो result हैगा वो हमेशा ही irrational ही होगा irrational number को rational number के साथ सिरफ multiply नहीं add करो, subtract करो, multiply करो, divide करो, जो मर्जी करो, जो result होता है, it will always be irrational. अब question में कह रहे थे कि example देके justify करो, तो खीक है फिर हम example देके justify कर देते हैं, x को माल लेते हैं 5, जो की एक rational number है, और y को माल लेते हैं under root of 2, जो की एक irrational number है, अब multiply कर देते हैं इनको, x multiply by y, xy, इन दोनों को multiply करके बन जाता है 5 under root 2, अब जो 5 under root 2 है, यह एक irrational number है, when a rational number is multiplied by an irrational number, it has no effect on the non-terminating and non-repeating nature of irrational number, जब आप एक rational number को multiply करते हो, एक irrational number के साथ, तो जो irrational number है, वो non-terminating और non-repeating होता है न, rational number से multiply करने के बाद भी, वो non-terminating और non-repeating ही रहता है, मतलब irrational number के यह वाला जो behavior है न, जो उसका non-terminating और non-repeating nature है, इसको rational number change कर ही नहीं पाता, मतलब rational number से multiply करने पर irrational number के nature के ओपर कोई effect ही नहीं पड़ता है, वो पहले भी non-terminating, non-repeating था, multiplication के बाद भी वो non-terminating और non-repeating ही रहता है, Hence, the product of a rational and an irrational number is always irrational, तो अब rational और irrational को multiply करोगे न, तो जो result है वो हमेशा irrational ही आएगा, यह वाली बात अपने याद ही रखनी है, अब irrational number के साथ, rational number को add करो, subscribe करो, multiply करो, divide करो, जो मर्जी करो, जो result होगे न, it will always be irrational, शेर की तरह पूरी ताकत से त्यारी करनी है एग्जाम के, See you in the next video, all the best!